नमस्कार बहुत स्वागत है आपका One India हिंदी में आज 25 मार्च है साल के तीसरे महिने का ये 25 वा दिन इतिहास में अपनी ये खास जखा रखता है आज के दिन देश दुनिया में कई ऐसी घटनाई हुई थी जिसे जानना आपके लिए बेहद जरूरी है तो आईए नज़र डालते हैं आज के इतिहास पर वैनिस इटली का एक प्रमुख नगर है सुदूर देशों में स्थित इटली में एक छोटा सा शहर है वैनिस मान्यता है कि इसकी प्राकिर्तिक खुपसूर्ती एक कला चित्र के समान दिखाई देती है ये शहर सांस्कृतिक और व्यपारिक केंद्र है आज ही के दिन 25 मार्ज को इटली में वैनिस शहर के स्थापना हुई थी वैनिस के प्रसिद बंदरगाउं में से एक है वैनिशियन आर्सनल देश और दुनिया के इतिहास में यूतो कई महत पूर्ण खटनाएं 25 मार्ज की तारीख के नाम से दर्ज है आज ही के दिन 25 मार्ज को भारत की महान स्वाधीनता सैनानी उशा महता का जन हुआ था भारत छोड़ो आंदोलन के समय उशा महता ने ब्रिटीश समराज्य पर अपने भरपूर कौशल से प्रहार किया था उशा महता ने बापू के बताए रास्ते पर चल कर स्वतंत्रता आंदोलन में खुद को जोग दिया था अभिनेता फारुक शेख ऐसे कलाकारो में शुमार है जो बड़े और आसाधारण श्रेणी के फिल्म कारों की फिल्मों में एक खास किर्दार के लिए पहचाने जाते हैं या फिर उसी खास किर्दार के लिए बने हैं फिल्मों के माध्यम से अपनी छवी को आमजन से जोडने वाले फारुख शेख का जन आजी के दिन 25 मार्च साल 1948 को गुजरात में हुआ था बॉलिवोड की दिगज एक्ट्रेस नंदा अपने दौर की बेहत खुबसूरत अदाकारा थी जब बॉलिवोड में नंदा ने काम करना शुरू किया तो उनकी छवी छोटी बेहन वाली बन गई थी क्यूंकि पात साल के उम्र से ही उन्होंने हीरो की छोटी बेहन के रोल करने शुरू कर दिये थे लेकिन बाद में उन्होंने अपनी पहचान बदली और हीरोईन बनी आज ही के दिन 25 मार्च साल 2014 में नंदा का निधन हुआ था फिलाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए बने रहे है One India हिंदी के सार